सो हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. और आज यार मैं सीधा मुद्दे की बात करता हूँ। ये अपनी ऑल्टो और इसमें जो है ये एल एक्स वेरिएंट है, जो कि हमने एल एक्स आई इसको मॉडिफाई करके बनाया है। लेकिन इसके अंदर अभी एक कमी रह गई है, क्योंकि इसके अंदर जो है fog lamp नहीं है भाई। तो fog lamp बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सर्दियाँ आ चुकी है और धुंध बहुत ज़्यादा पड़ती है। तो भाई अपने आज हम इसके अंदर लगाने वाले हैं fog lamp, वो भी प्रोफेशनल तरीके से, जैसे कंपनी से फिटेड आते हैं। क्योंकि इसका देखो fog lamp जेन्युइन तो नहीं आता, लेकिन मैंने आफ्टर मार्केट लिया है तो वही वाला मैं जेन्युइन तरीके से लगा के दिखाऊंगा। तो चलो वीडियो करते हैं स्टार्ट, खोलते हैं इसका बम्पर और करते हैं इसके कनेक्शन। तो बम्पर खोल के मिलता हूँ भाई आपसे। तो भाई बम्पर मैंने खोल लिया और फॉग लाइट फिट करने के लिए हमें ये देखो, ये जो डमी है ना, ये निकालनी पड़ेगी। ये कट इसके ऑलरेडी बने हुए हैं, ये पूरा का पूरा काट के निकालना पड़ेगा दोनों साइड का। और फॉग लाइट लगाने के लिए क्या क्या हमें सामान चाहिए, देखो सबसे पहले तो ये फॉग लाइट मैंने ली है, जो कि आफ्टर मार्केट ली है, जेन्युइन मारुति का ओ ई एम पार्ट नहीं आता है ये। और उसके अलावा हमें चाहिए एक बटन ऑन ऑफ के लिए, ये भी मैं ओरिजिनल लगा रहा हूँ, तभी मैंने आप लोगों को बोला था कि मैं बिल्कुल जेन्युइन तरीके से लगा के दिखाऊंगा। ये मैंने मंगाया है बलेनो का, और मंगाया गया या मैंने ना कबाड़ वाली शॉप से लिया है, यहाँ ये अपना जो स्क्रैप मार्केट होती है उनसे लिया है बलेनो का, पुराने वाला जो बलेनो मॉडल आता था। और इसके अलावा अपने को एक चाहिए रिले, फोर पिन जो रिले होती है, और एक चाहिए अपने को फ्यूज़। ये वायरिंग मैंने इसके कनेक्शन मैंने कर ली है, लेकिन अभी जो कनेक्शन है वो बेसिकली मैं कनेक्शन जो है रिले के वो इस वायर के ऊपर करने वाला हूँ। ये मैंने जो है मार्केट से ही आउटर भी लिया था, जो वायरिंग का आउटर आता है, जो कि मेरे को पड़ा पाँच रुपये मीटर। और ये वायर ली है मैंने डेढ़ एम एम की। ये वायरिंग मैं बना रहा हूँ प्रॉपर अच्छे तरीके से वायरिंग बना के, और उसके बाद मैं आप लोगों को लगा के दिखाता हूँ। और डायग्राम मैंने डाल दिया है कि कैसे कैसे ये इसका जो स्विच के मैंने कनेक्शन किए हैं, रिले के कनेक्शन किए हैं, वो आप चेकआउट कर लीजिएगा थोड़ा। तो चलो इसको काट लेते हैं और उसके बाद इसके अंदर मैं आप लोगों को लगा के दिखाता हूँ फॉग लाइट, और करते हैं गाड़ी के ऊपर कनेक्शन। तो देखो भाई कटिंग अपन ने कर ली है, देखो पूरा पूरा कट हो चुका है। और ये देखो इस तरीके से बैठेगा ये बैठ के। और ये जो इसमें तीन क्लैंप होंगे, एक ये वाला, एक ये वाला और एक ये यहाँ पे, ये यहाँ पे हो जाएगा, और ये वाला यहाँ पे हो जाएगा, और ये वाला इधर आ जाएगा। तो मैं एक ही हाथ से वीडियो शूट कर रहा हूँ और एक एक हाथ से वीडियो शूट कर रहा हूँ और एक हाथ से काम कर रहा हूँ। तो अभी फिट करके इसको फिर दिखाता हूँ आप लोगों को। तो भाई अपने fog lamp सेट हो चुके हैं, इधर वाला भी और ये दोनों ही सेट हो चुके हैं। अभी करते हैं गाड़ी में वायरिंग, तो दिखाता हूँ गाड़ी में मैं कैसे वायरिंग करने वाला हूँ आप लोगों को।
तो भाई रिले, फॉग लाइट रिले के कनेक्शन अपने हो चुके हैं और वो कैसे कैसे किए हैं वो मैं आप लोगों को अभी दिखा देता हूँ। देखो कैसे किया है मैंने। आ, देखो सबसे पहले मैंने यहाँ पे रिले पे आ, जो बैटरी से पिन नंबर थर्टी को एक वायर आती है पॉजिटिव, उसके ऊपर मैंने फ्यूज़ लगाया, बीस एम्पेयर का ये फ्यूज़ है। और ये जो पॉजिटिव मैंने ली है वो मैंने बाहर बैटरी से नहीं ली है, वो मैंने लिया देखो भाई यहाँ से ये कपलर आता है, ये आठ एम एम की वायर्स आती हैं बाहर से वायरिंग के अंदर से ही, और मैंने यहाँ से ये पॉजिटिव लिया जो कि पिन नंबर थर्टी को जाता है। और उसके बाद अपने को चाहिए ग्राउंड, ग्राउंड मैंने जो है नेगेटिव वो लिया है हमने यहाँ से, ये बॉडी ग्राउंड कर रखा है देखो, ये यहाँ से ये बॉडी ग्राउंड कर दिया। ये दो वायर किस चीज़ की है ये मैं नेक्स्ट स्टेप में आपको बताता हूँ। अभी जो अपने को एक चाबी स्विच का भी चाहिए था कनेक्शन, चाबी स्विच का मेरे को यही हैंडल के पास ही मिल गया था, ये हैंडल से चाबी स्विच से मैंने लिया है। और ये जो जिस स्विच से मैं ऑन करूँगा गाड़ी को वो ये रहा, और इसमें से जो ये वाली वायर है ये देखो ये खींच रही है ना, वो ये वाली यहाँ ऑन ऑफ की ये यहाँ पे आ रखी है। और यहाँ से जो ये वाली वायर निकली है इस वायर में मैंने ये चाबी स्विच का कनेक्शन दे रखा है जो कि जा रहा है 86 में, पिन नंबर 86 में रिले की। अभी जो है अपना चाबी स्विच भी हो गया है और पॉजिटिव भी हो गया है, ग्राउंड भी दे दिया है। और अभी जो है इसके अंदर से जो पिन नंबर 87 से जो करंट निकलता है वो ये है भाई, ये मैंने स्लीव लगा के यहाँ से बीच में से दे के और बाहर fog lamp को गया है। और उन fog lamp को जो ग्राउंड चाहिए था यहाँ से पॉजिटिव तो उन तो उनको मिल गया, ग्राउंड जो चाहिए था वो मैंने बॉडी में ही कर रखा है भाई, ये यहाँ से डायरेक्टली वो वहाँ पे उनको ग्राउंड मिल गया। दैट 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 मीन्स कि मेरी वायर की भी सेविंग हो जाती है और मेरी वायर भी वहाँ तक जो है ये सिंगल वायर चलेगी और मेरे को दो वायरें नहीं खींचनी पड़ी। तो अभी जो है मैंने आप लोगों को बताया था कि भाई इसके बाद भाई जो मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं ओरिजिनल जैसे मारुति की तरफ से जो fog lamp के कनेक्शन आते हैं वैसे ही करके दिखाऊंगा आप लोगों को। तो वो जो है इसके अंदर से देखो ये लाइट लगी हुई है, तो वो कैसे मैंने किया है। अभी ये देखो ये जो दो वायर हैं ये तो On Of switch की हो गई हैं और इसके अलावा मेरे पास तीन वायर्स बचती हैं ऑन ऑफ के लिए। देखो मैं आपको इसमें कलर कोड बता देता हूँ, जो चाबी स्विच से आएगी दैट कॉल्ड पॉजिटिव, ये ग्रीन और रेड का जो मार्किंग है देखो ये वाली वायर है। और यहाँ से स्विच में से जो देंगे हम रिले को, ये रेड के साथ ब्लैक है, ठीक है। और अभी अपने पास बची इसके अंदर तीन वायर्स, जो कि ये नीचे वाली जो है ये रेड और ब्लू और एक ब्लैक और अपना ब्लू के साथ, ये दोनों हैं इसके इंडिकेटर्स की पॉजिटिव। ये वाला इंडिकेटर है एक, एक ये वाला इंडिकेटर है, तो इन दोनों की पॉजिटिव ये है। और ये जो रेड और येलो है ये इसकी नेगेटिव है भाई। नेगेटिव मैंने अभी आपको बताया था ना कि नीचे जो बॉडी ग्राउंड करी है उसके बारे एक और वायर है उसके बारे में मैं दोबारा बताऊंगा आप लोगों को। तो ये है भाई, ये मैंने नीचे से नेगेटिव ले लिया है वो बॉडी ग्राउंड, और जो यहाँ से मैंने इन दोनों को करंट दिया है इन दोनों को, तो वो दिया है भाई डायरेक्टली ये दोनों वायर्स को जो है इंडिकेटर्स की जो वायर हैं इन दोनों को ज्वाइंट करके 87 से रिले की जो 87 निकली है जो कि मेरे हेडलैम्प को पॉजिटिव गई है, उसी में मैंने ये येलो वायर ज्वाइंट कर दिया है। देखो ये यहाँ से भी येलो है और ये यहाँ से भी येलो है। तो इस तरीके से मैंने इसके कनेक्शन किए हैं भाई। और ये बिल्कुल ए वन जैसे कंपनी की तरफ से आते हैं वैसे के वैसे ये जल रही है। और इसका जो कट है ये मैं यहाँ से जो डमी लगी होती है ना भाई इस तरीके की, देखो यहाँ पे स्विच नहीं होता, ये मैं डमी खोल के लेके गया था और फिर मैंने वहाँ पे एक स्क्रैप मार्केट में देखा बलेनो के अंदर ये स्विच मिला था, मैंने वहाँ से मैंने ये लगा लिया इसमें, और ये बिल्कुल एक्यूरेट यहाँ पे फिट हो जाता है भाई। देखो ये देखो ये यहाँ पे फिट हो गया और ये डमी इसके साथ में ये यहाँ पे हो गया। ये बिल्कुल जेन्युइन दिखता है यार। वो देते हैं ना पहले इसके साथ, अगर जो हम आफ्टर मार्केट लगवाते हैं वो खींचने वाला बटन लगा देते हैं, वो मेरे को बड़ा बुरा लगता है भाई। तो ये अपनी नीट एंड क्लीन वायरिंग हो चुकी है और अभी देखते हैं इसको, चलो रात में टेस्ट करके मैं आप लोगों को दिखाऊंगा इसको कि क्या थ्रो रहेगा। तो ये थी भाई वायरिंग, और डायग्राम मैंने इसका डाल ही दिया था, तो वो आप इजीली देख के आप अपनी वायरिंग कर सकते हैं। तो भाई अभी लाइट वाइट अपनी लग चुकी है और ये अभी फिट करना है बम्पर। और देखो लाइट मैंने किस तरीके से लगाई है, अभी अंधेरा है थोड़ा सा देख लेना। ये देखो यहाँ पे इसकी नेगेटिव है और ये जो है पॉजिटिव है भाई। और ये मैंने थिम्बल लगा रखे हैं, ये इसके अंदर जो है ये फीमेल थिम्बल है और इध, ये फीमेल थिम्बल है और इधर मेल थिम्बल है, सेम दोनों के अंदर। और एज इट इज़ जो है इसमें भी सेम है। और इसकी जो वायरिंग जो है मैंने ये प्रॉपर इस जो स्लीव आती है वायरिंग स्लीव उसके अंदर डाल के कि ताकि कोई शॉर्ट सर्किट ना हो।
और ये यहाँ से निकाल के यहाँ तक जो है, इसके बाद मैंने सिर्फ सिंगल वायर लिए है। देखो इसके अंदर ओनली रेड वायर है, ये देखो ये सिंगल वायर ले रखी है। इसका जो ग्राउंड है वो मैंने ये ब्लैक वाली इसके अंदर से लेके ये ग्राउंड मैंने यहाँ पे कर दिया। ये देखो ये बॉडी के अंदर ग्राउंड कर दिया यार। तो बाकी बाकी अपनी जो सिंगल वायर जो है अभी पॉजिटिव की वो सिंगल गई है अंदर, और मैंने यहाँ से ली है जो कि हमारे खिड़की के अंदर से होते हुए, ये अपनी यहाँ से होते हुए इसके अंदर से, और यहाँ पे वो देखो वो स्लीव दिख रही है, वहाँ से होते हुए ये अंदर लिया मैंने। और अभी इसको करते हैं बंद और उसके बाद आप लोगों को चला के दिखाता हूँ मैं।
तो भाई ये देखो ये थ्रो है इसका fog lamp का। अभी मैंने येलो किया हुआ है तो इस वजह से लाइट कम है इसकी, अदरवाइज़ लाइट बहुत थी। मैंने पहले चेक कर लिया था ये बैटरी से लगा के, और ये अभी मैंने ऑफ़ कर दिया और ये अभी ऑन है fog lamp. देखो यहाँ पे मैंने ये प्लेस किया है बटन जो है इसका, और ये बटन है। और अभी जैसे मैं इसको ऑफ़ करता हूँ तो देन ये लाइट नीचे वाली आ जाती है। देखो ये ये, ये वाली मैं उंगली रखूँगा अभी, और ये वाली, और अभी जैसे ही मैं ऑन करता हूँ fog lamp तो ऊपर वाली बत्ती आ जाती है fog lamp की। तो यही मैं आप लोगों को बताना चाह रहा था कि मैं अभी जो फिटिंग करने वाला हूँ बिल्कुल जेन्युइन जो कंपनी देती है fog lamp उसी तरीके से ही करने वाला हूँ भाई। तो ये थ्रो है भाई देखो, और इसके साथ ये लाइट का थ्रो आ गया, और ये लो बीम है इसकी, और ये हाई बीम होगी। वैसे इसमें अपने को fog lamp जलाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती, fog lamp सिर्फ फॉग में ही जलाने की ज़रूरत पड़ेगी अपने को। तो ये अपनी वीडियो थी भाई fog lamp के लिए। वीडियो आप लोगों को कैसी लगी तो उसके लिए कमेंट करना प्लीज़, और लाइक करना, और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कर देना यार आपके भाई की वीडियोस को। तो चलो मिलते हैं फिर किसी और नई वीडियो में किसी और नई कंटेंट के साथ। तब तक के लिए ओके बाय टाटा।